Hello everyone, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम जानेंगे gender के बारे में। gender नाउन से ही रिलेट करता है, यानी कोई भी नाउन किसी न किसी gender में आता है। सबसे पहले हम ये जानते हैं gender क्या होता है। ए नाउन और pronoun which is classified as a male, female, common और neuter is said to be noun gender. वैसे नाउन या प्रोनाउन जो क्लासिफाइड करें मेल, फीमेल, कॉमन या फिर न्यूटर को, उन्हें हम gender कहते हैं। अब बात करते हैं टाइप ऑफ gender के बारे में। gender को चार कैटेगरी में बांटा गया है, यानी gender के चार प्रकार होते हैं। First masculine gender, second feminine gender, third common gender and fourth neuter gender. Now the question is, what is masculine gender? A noun or pronoun that denotes a male person or animal is called masculine gender. वैसे नाउन या प्रोनाउन जो पुरुष जाति का बोध कराते हो उन्हें हम masculine gender कहेंगे। जैसे एग्जाम्पल बॉय, बॉय क्या है? एक लड़का का नाम है, तो ये मेल gender होगा। Ram, what is Ram? Ram भी एक लड़का का नाम है। मैन, मैन क्या होता है? पुरुष, यानी ये भी masculine gender होगा। फादर, पिता, ये भी masculine gender होगा। डॉग, ये भी एक जानवर का नाम है और ये masculine gender होगा, एक्सेट्रा। और भी सारे नाउन हैं जो masculine gender होते हैं। अब हम बात करते हैं feminine gender. What is feminine gender? A noun or pronoun that denotes a female person or animal is called feminine gender. वैसे नाउन या प्रोनाउन जो स्त्री जाति यानी मादा जाति का बोध कराते हों उन्हें हम feminine gender कहेंगे। जैसे गर्ल यानी लड़की, लड़की feminine gender होगा। सीता कोई लड़की का नाम है और ये नाउन है, तो ये भी feminine gender होगा। वुमन, मदर, काउ, ये सभी नाउन है और इससे स्त्री जाति का बोध होता है, तो ये feminine gender कहलाएंगे। Third gender is common. What is common gender? A noun or pronoun that denotes both male and female gender is called common gender. वैसे नाउन या प्रोनाउन जिससे यह पता चले कि वो नाउन प्रोनाउन मेल भी हो सकता है और फीमेल भी हो सकता है, इन्हें हम common gender कहेंगे। जैसे टीचर, टीचर अगर लिखते हैं तो क्या पता चलता है कि वो मेल भी हो सकता है, फीमेल भी हो सकता है, दोनों हो सकता है। स्टूडेंट मेल भी हो सकता है, फीमेल भी हो सकता है। सर्वेंट मेल भी हो सकता है और फीमेल भी हो सकता है। पेरेंट्स मेल भी हो सकता है और फीमेल। तो इन सभी को हम common gender कहते हैं। Next is neuter gender. What is neuter gender? A noun that denotes neither male nor female is called neuter gender. वैसे नाउन जो ना ही मेल हो और ना ही फीमेल हो, यानी जिससे ना मेल और ना फीमेल जाति का बोध हो, उन्हें हम neuter gender कहेंगे। जैसे example school, pen, book, table, इन सभी ये तो ना ही मेल है और ना ही फीमेल है, इन्हें हम neuter gender कहते हैं, एक्सेट्रा। I hope आपको यहाँ तक समझ गया हो। आपका अगर कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज़ कमेंट करके हमें बताएं। I made a short exercise for you. अभी तक आपने जो सीखा है प्लीज़ हमें कमेंट करके बताएं। लैड, मेयर, you, oil और कुक, ये सभी कौन से gender में है? प्लीज़ कमेंट करके हमें बताएं इन सभी gender के बारे में। तब तक के लिए कीप स्टडिंग एंड।